नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है कहाँ? PT Astra में। वैसे तो इसका नाम ब्रह्मास्त्र करके हम लोग प्रोग्राम किया करते थे, पर ब्रह्मास्त्र आजकल इतना कॉमन हो चुका है कि हमने सोचा अब स्पेसिफिक PT Astra ही चलाया जाए। और इस PT Astra में आपको पता है क्या होने वाला है। होगा यही कि हम लोग कोशिश करेंगे डिसाइफर करने का कहाँ से क्या क्वेश्चन किस प्रकार में आ सकते हैं एंड करंट स्टैटिक का एक रिलेशन जो हम ढूंढना चाहते हैं बड़े अच्छे तरीके से। आप तक आवाज तो आ रही होगी, उम्मीद है आप लोग सुन पा रहे होंगे। I hope you can hear me out. अगर आप तक जा रही है आवाज तो जल्दी से हाँ कर दीजिए कि हाँ आप सुन पा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस सेशन में, जिस सेशन का नाम आप सबको पता है PT Astra है। अब कुछ समझ लेते हैं बेसिक चीजों को, फिर हम आपको आज के जो दो टॉपिक है उस पर लेकर चलेंगे कि हम लोग कैसे करने वाले हैं चीजों को और आपको नोट्स किस फॉर्मेट में हम देने वाले हैं। हाँ, एक बात तय है कि कंसिस्टेंसी बनाई रखनी पड़ेगी, पर खैर पहले हम चालू करते हैं, फिर हम आते हैं अगली चीजों पर। मुद्दा पहला यह है, देखिए कुछ लोग हमसे जुड़े रहे, इंटरव्यू तक पहुँचे हैं, और ये बात भी तय है कि हर किसी का देखिए नहीं हो पाता है, पर बार-बार निरंतरता रखने से कुछ लोगों का एग्जाम में होता है, बेहतरीन तरीके से होता है। 333 लर्नर्स निकले हैं, अब अलग-अलग एजुकेटर से सब जुड़े रहे हैं। कुछ के भाग्य हमारा भी रहा कि हम भी जुड़े रहे उनके साथ और वो हमारे साथ, तो शायद आप भी अगले हो सकते हैं जो जुड़े और बढ़िया से अपना हो सकेगा दिस कारवां। अभी 50% ऑफर का एक चल रहा है, 50% ऑफ अभी एक चल रहा है। And in this what we are trying to give you is, मान लीजिए आप रिपीट कर रहे हैं, हो सकता है किसी कारण से आपका नहीं हो पाया, आप रिपीट कर रहे हैं, तो हम लोग आपको कोशिश कर रहे हैं सब कुछ नए तरीके से देने का। We are giving you classes, we are giving you power points, notes, revision, आपको सीसा ट्रेनिंग दी जाएगी, टेस्ट सीरीज दिया जाएगा, सब हम लोग देने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पे मेन मुद्दा है कि आप ये पेड सब्सक्रिप्शन है जो आप ले सकते हैं, और जब आप इसको लेने जाएँगे तो आप वहाँ पे CMC कोड डाल सकते हैं, तो आपको जो भी लाभ होगा, जैसे 50% अभी चल रहा है तो आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही ये चालू होने वाला है आपका कल से ही, तो जिनको लगता है कि मुझे जुड़ना है आप जुड़ सकते हैं। And you can get lot of current affairs, 2 साल का prelims में test series, self study, quiz, ये सब आपको मिल जाएगा वहाँ पे। चलिए, 15 अक्टूबर है आज और इस दिन को नोट कर लीजिएगा। हम लोग चालू करने जा रहे हैं एक अलग सा ही सेशन जिसका नाम होगा PT Astra. ये सेशन वाइज चलेगा, पर हम इसके डिटेल्स में जाने से पहले पहले आपसे बात कर लें कि हम लोग इसमें क्या करने वाले हैं और आज तक कैसा रहा इसका रिस्पॉन्स। सबसे पहली बात आपको बता दें, आपका एग्जाम 2024 का सिविल सर्विसेज प्रिलिमिनरी एग्जाम जो हो रहा है 2024 का, वो है 26 मई 2024। 2024 के 26 मई को आप एग्जाम देंगे पीटी का। तो मान लीजिए उधर का हम पूरा 5 महीना पकड़ लेते हैं और इधर हम मान लेते हैं कि नवंबर दिसंबर आपके पास बचता है। अगर घूम फिर कर आप देखें तो मेरे पास 7 महीने अभी बचते हैं और इन 7 महीनों में ठीक-ठाक तरीके से मुझे पीटी की तैयारी करनी है। पीटी की तैयारी अब क्या होगा, हम क्या पर्पस ले रहे हैं या कैसे हम करने वाले हैं, इसके ऊपर हम आपसे थोड़ा सा चर्चा करना चाहेंगे। आप अगर हमें कुछ मिनट का इजाजत दे तो फिर उसके बाद हम लोग तुरंत चालू करेंगे। पहली चीज, उस पहली चीज में हम आपको बता दें, This is what is my strategy for prelims examination, please understand. अगर आपको prelims 2024 फतेह करना है तो आपको कुछ चीजें पकड़कर रखनी पड़ेंगी। पहला, दो डायनेमिक चीजें इसमें एकदम पकड़ के आपको रखना है, जिसमें हम शायद बेहतर क्या आप ही जानते होंगे हमें कि जीएस जिनका अच्छा है वो तो बेहतर जीएस करें ही अपना, पर जिनको ये गुमान है, जिनको लगता है कि मुझे सीसैट आता है मैं वही करूँगा, कृपया करके ऐसी गलती मत करिएगा। यू शुड डू सीसैट, और सीसैट को भी उतनी ही मजबूती से आपको पढ़ना है। ये दो चीज तो पूरा आप याद रखिएगा, भले आपको सीसैट आए नहीं आए जो भी हो, you will have to do this. Now coming to my part of GS, CSAT आप कर सकते हैं, चैनल पे हो रहा है, पर जीएस कैसे करना है उसके ऊपर हम बताते हैं आपको। prelims के लिए हम क्या कर रहे हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं, आप अपने हिसाब से चुनिए, whatever you feel like to do you do, but this is my choice, I do this way. Prelims कैसे हम लोग को जीएस को टैकल करना है हम आपको बता दें, समझने की कोशिश करिएगा। 100 क्वेश्चन है मेरे पास, इन 100 क्वेश्चंस में से मैं 100 अटेम्प्ट करूँ, ये मेरा स्ट्रेटजी कभी था ही नहीं। I don't have to attempt all the 100 questions, पर I will have to attempt those many questions that the well-read people, educated people, the people who are serious about this examination are going to attempt. और वो जो रेंज कहीं ना कहीं लाई करता है, वो लाई करता है 75 से 85, 75 टू 85। यही मेरे क्वेश्चन का रेंज रहने वाला है। ये घटता बढ़ता रहता है डिपेंडिंग अपॉन कि कैसा प्रश्न आया है, पर 75 to 85 is my range of questions. अब यहाँ पे एक चीज वर्क करती हो, हम आपको बता दें, जिसने आज तक हमने एक रिकॉर्ड देखा 2014, 2015 से लगभग लेकर अगर आप देखें 2023 आ चुका है। अलग-अलग नाम से हमने इन चीजों को किया है, कभी किया है डेस्टिनायर के नाम से, कभी किया है ब्रह्मास्त्र के नाम से, अब ये PT-Astra के नाम से चलने वाला है। और इसमें होगा क्या आपको बता दें, we are going to have a predictive analysis. Predictive analysis समझिएगा, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को पढ़ते हैं सुबह शाम और आप उससे निकालते क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आखिर है क्या, उसमें इतना डेटा फीड किया जाता है, इतना ज्यादा उसके पास स्क्रिप्ट है, एल्गोरिथम्स है कि वो एनालाइज करने में सक्षम है। आज अगर आप जाके अपने लिखेंगे चैट जीपीटी के कि बताओ 2024 में क्या प्रश्न संभावित है, तो वो फेल हो जाएगा। वो यही लिख के लाएगा कि इट इज नॉट एथिकल, और जब ये लिख कर आएगा तो आप समझ जाएगी वो बताने में असमर्थ है। तो हमें क्या करना है, हम लोग कोशिश करेंगे अपने ह्यूमन इंटेलिजेंस को जगाने की, और हम अपने तौर पे आपको बताएँ फिलहाल as a friend of yours but as an educator I would like to bring about my educator intelligence here. हम इसको थोड़ा सा अलग लिख के बात करते हैं। तो predictive analysis is my tool. Predictive analysis हम करते हैं और इसमें हम एआई का यूज नहीं करते, इसमें हम यूज करते हैं माय ओन educator कहे कि आप कर सकते हैं, एनालिसिस या इंटेलिजेंस। हम इसी को देखकर ही प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं और इसमें भी ज्यादातर हम एक्सपीरियंस और गट फीलिंग पर भरोसा रखते हैं। और विश्वास मानिएगा, कुछ लोग जो बहुत दिन पहले से जानते रहे, जो अभी नया भी जानेंगे, आप देखिएगा if I try to predict कि ये क्वेश्चन आएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी रहती है। And somewhere I will not claim much, but 50% और so is somewhat on the lines as we discuss, somewhat on the lines as we discuss, वो टॉपिक किसी ना किसी अवतार में आएगा। अबाउट 50%, हम इसके ऊपर जाने का मतलब तो फिर बहुत ज्यादा क्लेम करना हो जाएगा, बट अराउंड 50%। पर हम आपको ये बोलते हैं कि अगर आपको 100 क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन भी दिख जाए जो हम लोगों ने प्रिडिक्ट किए थे, तो वो आपके लिए मोटिवेशन का डोज है फॉर अनदर फ्यू क्वेश्चंस। हम बस यही करना चाहते हैं। I want to have that predictive analysis for you. PT Astra में अब यही एनालिसिस चलेगा और हम वहां से कोशिश करेंगे आपके लिए बढ़िया चीजों को निकालने का। और ये एनालिसिस हम अकेले नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं ये एनालिसिस में आप भी हमारा उतना ही साथ दें। कैसे देंगे अब हम इस पर चर्चा करना चाहते हैं। आप उन टॉपिक्स को ढूंढने की कोशिश करिए, सुनने का बहुत गौर से। 50% अगर हमें प्रिडिक्ट करना है तो हमें कुछ मेहनत करनी पड़ेगी और उस मेहनत का पहला स्टेप होता है आपको अपने लिए क्या करना है, you have to find a threshold. आप जब भी कुछ पढ़ें उसका थ्रेशोल्ड ढूंढें कि क्या इससे बहुत बड़ा चेंज आ रहा है, क्या ये वाकई में बहुत ऐसी चीज है जिसको टाइम के हिसाब से हम पढ़ सकते हैं। जैसे किसी को 25 साल हो गए, 50 साल हो गए, 40 साल हो गए तो क्वेश्चन बनना तय रहता है। आप ऐसे प्रिडिक्शन कर सकते हैं जिसमें you can try to find out कि अगर कोई इलेक्शन ईयर आने वाला है या कहीं इलेक्शन होने वाला है तो मेरे लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर कोई मिशन भेजा जा रहा है तो मेरे लिए बाकी की चीजें भी इंपॉर्टेंट हो जाती जो उसका स्टैटिक बताती है। मतलब प्रिडिक्टिव एनालिसिस का कोर जो है वो है current affairs. लगभग 2 साल के हम लोग देखते हैं और उसके आधार पर हम क्या करते हैं, इसका बैकग्राउंड चेक करते हैं, बैकवर्ड लिंकेज चेक करते हैं। किससे? स्टैटिक से। जिस दिन हम ये काम करना सीख गए उस दिन आधा जो हमारा युद्ध है वो हम जीत चुके हैं। 50% तक ये वर्क करेगा प्रिडिक्टिव एनालिसिस और आप प्रिडिक्ट कर पाएंगे कुछ क्वेश्चंस। हम लोग भविष्यवाणी करेंगे और वो भविष्यवाणी हमारी और आपकी एक साथ मिलेगी और वो सत्य में बदलेगी। पर इसके लिए आपकी भी मदद चाहिए। हम कुछ टॉपिक्स लेके चलेंगे, आप हमें कुछ टॉपिक रेफर करेंगे, हम उस पर कुछ नोट्स बनाएंगे पॉइंटर के फॉर्मेट में और हम आपके सामने वो पेश कर देंगे। और कोशिश करेंगे कि हम लोग एक दिन ये क्लास जो हो रही है इसमें अच्छे खासे टॉपिक्स कवर कर लें, यही हमारी कोशिश रहेगी। तो मेन हम लोग का मुद्दा रहेगा, I will go into the current affairs of 2 years and I bring up the static topic. Plus हम सिर्फ Current Affairs की बात नहीं करेंगे, I will be going into the static part also कि क्वेश्चन कहां से आएगा, कैसे आएगा, and I will not stop myself from taking up the core parts of the subjects, maybe it's economy, maybe it's polity or my favorite geography, कुछ भी ऐसा होगा हम आपके सामने पेश करेंगे। हाँ, पर बस बाध्यता इतनी होगी कि पॉइंटर और प्लस जहां एक्सप्लेनेशन लगेगा हम आपको एक्सप्लेनेशन दे देंगे। इतना सा हमें करना है and I think we can sail through it. तो Static पार्ट भी हम आपको कराएंगे और करंट भी कराएंगे, करंट का बैकवर्ड लिंकेज Static भी कराएंगे। तो दो तीन चीजें यहां पे हमारे साथ मिल रही है, S C S that is current का Static और नॉर्मली जो Static है हम वो भी आपके सामने करेंगे। यहीं पे होगा ये सब क्लासेस। नहीं नहीं, कितनी क्लासेस होंगी Current Affairs की ऐसा नहीं है। क्लासेस आपकी संडे टू संडे या जो भी एक दिन है, सैटरडे या संडे जो भी है उस दिन क्लासेस होंगी। हम अपने हिसाब से पिछले डेढ़ से दो साल का करंट आपके सामने रखेंगे और उसका Static भी हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन इस बार क्या बन सकता है। आपको बस इतना साथ देना है, you have to write down the notes with me, और मे बी आप कुछ ना कुछ preparation करते रहिएगा, कुछ छोटे छोटे फर्रे टाइप बना लीजिएगा क्योंकि पॉइंटर्स आपके वहीं काम आएंगे। तो हम आपसे निवेदन करेंगे, if you can do this, आप बड़े नोट्स मत बनाइए, आप छोटे छोटे रेक्टेंगुलर नोट्स बनाइएगा, सिंपल इतने नोट्स बनाइएगा ताकि इसको रखना आपके लिए हैंडी हो। और हम लोग बस पॉइंटर लिखे हैं यहाँ पे, बस इतनी कोशिश करनी है हमें Current Affairs और Static पोर्शन में। So this is not only about Static, not only about Current Affairs, it's an अस्त्र for all your all your problems of prelims examination. कोशिश यहाँ पे यही रहने वाली है। अगर आपको क्लियर हो गया है तो चालू करते हैं आज का सेशन और आज के दो टॉपिक के साथ। हम आपको टॉपिक पहले ही बता दिया करेंगे कौन सी रहेगी, या फिर आपको थंबनेल पे मिल जाया करेगा। आज लेक्चर वन है, दो टॉपिक्स है हमारे पास, दोनों ही प्रोबेबिलिटी बड़ी हाई है इस बार आने की। पहला टॉपिक है मैंग्रोव्स और सुंदरबंस का, दूसरा टॉपिक है हमारे पास जो कि डिलिमिटेशन के ऊपर है, और ये न्यूज पिछले डेढ़ से दो साल से इंपॉर्टेंट चल रही है अलग-अलग तरीके से। आइए देखते हैं, पर पहले शुरुआत करने से पहले आपको बता दें, कहा जाता है कि यत भावो तत् भवति। यत भावो तत् भवति का मतलब है भाव अगर आपका अच्छा होगा तो आपके साथ अच्छा ही होगा, और अगर भाव आपके गलत हैं तो आप लाख कोशिश कर लीजिए, आप वैसे ही बन जाते हैं, अच्छा नहीं होता है। कोशिश करिए भाव अच्छे रखने की, और उसी भाव के साथ चालू करते हैं पहला सेशन हमारे PT Astra का आप सभी के लिए शुरुआत होता है। अब पहला टॉपिक हमारे सामने आ चुका है और पहला टॉपिक है हमारा same, S A I M E, S A I M E, ये है sustainable aquaculture in mangrove ecosystem. Sustainable aquaculture in mangrove ecosystem, यहां से क्या प्रश्न बनेगा ये देखने की कोशिश करते हैं। ये है क्या पहले समझने की कोशिश करते हैं। Farmers have taken up cultivation of shrimp.
श्रिम्प मतलब एक प्रजाति जो वहां पे उगाई जाती है। Of the shrimps they have actually grown into 30 hectares in West Bengal. Additionally they are restoring mangroves. तो क्या होता था पहले फिशिंग इतनी ज्यादा होने लगी थी सुंदरबंस में कि मैंग्रोव्स की एरिया कम होने लगी, मैंग्रोव्स को नेग्लेक्ट किए जाने लगा। अब वापस से मैंग्रोव पे भी ध्यान आ रहा है। तो जो सेम स्कीम है वो क्या है, farmers have taken up cultivation of shrimp at 30 hectares in West Bengal. Additionally they are restoring the mangroves. ये 2019 का एक मूवमेंट है, एक स्कीम है। कब का है? 2019 का एक मूवमेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है अब ये समझिएगा, ये कम्युनिटी बेस्ड है। It is based on the community that lives there, based on the community that lives in the local area of Sundarban mangroves. तो कम्युनिटी बेस्ड पहला क्वेश्चन। दूसरा है initiative of sustainable shrimp cultivation. Sustainable shrimp cultivation is being conceived by NGOs. तो श्रिम्प का कल्टीवेशन हम इतना भी ना कर दें कि वहां मैंग्रोव्स खराब हो सके, तो दोनों को टेंडम में लेके चलने की बात है। अब कौन कौन से एनजीओ है देखिएगा, nature environment and wild life society news, बहुत इजीली आपको याद हो सकता है न्यूज। दूसरा है जीएनएफ ग्लोबल नेचर फंड, तीसरा है Natureland Bangladesh environment and development society bets. ये चार यहां पे नाम आपको दिखे। पर पीटी अलर्ट में आपको यह भी याद रखना है कि इसमें कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो आप नॉर्मली पढ़ते हैं। आप नॉर्मली फिसलते हैं कुछ नामों पर देखकर, जैसे अगर उसने लिख दिया मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर इन्वॉल्व है, आप फिसल जाएंगे। Ministry of environment forest and climate change involve है, आप फिसल जाएंगे। Ministry of tribal affairs involve है, आप फिसल जाएंगे। तो याद रखिएगा ये कम्युनिटी बेस्ड है, वॉलेंट्री स्कीम है और इसको एनजीओ कंसीव किए हैं, वही वर्क कर रहे हैं इसको। एनजीओ कौन से हैं? पहला है न्यूज, दूसरा है आपका GNF, Natureland, Bangladesh environment and development society. ये जो नाम आपके सामने आ रहे हैं। क्वेश्चन आया है कि श्रिम्प क्या है, आप ही बताएं भाई श्रिम्प क्या होता है, आप बताएं श्रिम्प क्या है। श्रिम्प की फार्मिंग की जाती है, बताइए श्रिम्प को क्या बोलते हैं? वो उसको एक, एक तरह का स्पीशीज एनिमल टाइप होता है। अब उसका हिंदी वर्ड अगर आपको बताएं, दीज आर क्रस्टेशियंस बोलते हैं, उसका हिंदी वर्ड अगर कोई बता सकता है तो बताए। श्रिम्प का हिंदी वर्ड अगर किसी को पता है तो I don't have the Hindi word. हाँ, मतलब श्रिम्प जैसे वो होते हैं ना जिनका आगे टेंटिकल्स निकला रहता है ऐसा, वो प्रॉन नहीं होते, वो अलग है, श्रिम्प इज डिफरेंट। हाँ, झींगा, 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 यस यस, झींगा फिश, झींगा, झिंगुर नहीं झींगा, वही वही झींगा, दिस इज झींगा। तो अपने को क्या याद रखना है, किसके लिए आया sustainable aquaculture in mangrove ecosystem. इस एक्वाकल्चर के तहत हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, we are trying to have shrimp cultivation, shrimp cultivation we are trying to have, and this is actually by community based there, plus they are going to have your 4 NGOs involved in it. अगर इतना आपको तय है तो हम आगे बढ़ते हैं। यह है सेम की बात, S A I M E 2019 में चालू होता है। आइए अगला समझते हैं। एक स्कीम है मिस्टी, एक स्कीम है मिस्टी। चूंकि हम लोग मैंग्रोव्स की बात कर रहे हैं तो हमें मिस्टी पढ़ना भी जरूरी है। मिस्टी क्या है देखिएगा, mangroves initiative for shoreline habitats and tangible incomes. देखिए मिस्टी का फुल फॉर्म क्या हो गया, mangroves initiative for shoreline habitats and tangible incomes. तो जो शोरलाइन पे मैंग्रोव्स उगाने की बात है, प्लस वहां पे एक टेंजिबल इनकम हो सके, इसके लिए मिस्टी स्कीम को भी लॉन्च किया गया इस बजट में। जो अभी का बजट आया उसमें इसको भी लॉन्च किया गया। क्या है समझते हैं। It is an objective to take up mangrove reforestation and afforestation along the coastal districts of India by adopting best practices that already exist in India as well as outside. किसके लिए है मिस्टी, फिर से सुनिएगा, मैंग्रोव के रिफॉरेस्टेशन के लिए एंड एफॉरेस्टेशन। जहां खराब है वहां लगाएंगे और जहां नहीं है वहां उगाएंगे। यह है मेरा मिस्टी स्कीम। क्या करते हुए? बेस्ट प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हुए, भारत के भी और बाहर के भी बेस्ट प्रैक्टिसेस। किस स्कीम के तहत है मिस्टी? कब आया? अभी के फिलहाल जो आपका 2023 का 24 का बजट है उसके तहत ही आया है। स्कीम इज प्लान्ड, देखिएगा 23-24 से लेके 27-28 तक, 23-24 से लेके 27-28 तक का है। मतलब आप देख सकते हैं 4 साल का समय दिया गया है मिस्टी को, 4 साल का समय है इसके लिए, 27-28 तक ये चलेगी। Approximately 5000 square kilometre area mangrove में है, अप्रोक्सीमेटली ये कितना भी हम आपको बताएंगे, पर आपको याद रखना है Mishti programme an additional area of 540 square kilometre is propose to be covered. यहां पे बनेगा आपका क्वेश्चन, और देखिए आप कैसे फिसलते चले जाएंगे। यहां पे आपको मिलेगा, यहां पे इतना एरिया है, इतना ही एरिया और ऐड किया जाएगा। सुनिएगा गौर से, वो बोलेंगे इतना ही एरिया है और लिख देंगे another 5000 square kilometre will be added via this Mishti scheme. तो आप लॉजिकली सोचिएगा, जो स्कीम 4 साल के लिए है वो 4 साल में 5000 स्क्वायर किलोमीटर नहीं उगा सकती। ये चीज आपको याद रखना है। It is not 5000 kilometres, it is 540 square kilometre that will be added to the previously present 5000 के अप्रोक्सीमेटली है, 4992 है to be precise, plus 540 kilometre square kilometre. और propose to be covered across 9 states and the 4 union territories जिसके अक्रॉस इसको किया जाएगा। नॉट ऑल द स्टेट्स, जहां पे मैंग्रोव्स है वहीं आप कर सकते हैं, 9 स्टेट्स एंड 4 यूनियन टेरिटरीज। इस बात को एकदम याद रखिएगा। 5000 ऑलरेडी हमारे पास मैंग्रोव एरिया है, 5000 स्क्वायर किलोमीटर। हम इसमें कितना ऐड करेंगे? 540 स्क्वायर किलोमीटर बस अगले 4 साल में। अब अगला क्वेश्चन, और यहां पे हर कोई हम में से फिसल सकता है। Mishti is to be implemented by converging CAMPA fund, MG NREGA and other sources. इसको सुनिएगा और देखिएगा वो आपसे कैसे पूछेंगे। यहां जो क्वेश्चन बनेगा आपके पीटी में वो रहेगा, Mishti has a diff, a separate budget. Ministry, uh, Mishti has a separate budget.
Has a separate budget over and above whatever has been allocated, it has a separate budget. भाई देखिए, अगर हम लोग बजट को ही ठीक से नहीं पढ़ पाते हैं तो कैसे हमें याद होगा कि मिस्टी का अलग से बजट है कि नहीं है। वो आपको ऐसे याद रखना है कि ये कन्वर्ज करके बनेगा, मतलब कैंपा फंड से कुछ पैसा आएगा, कुछ एमजी नरेगा से जाएगा, कुछ और सोर्सेस होंगे जिससे हम पैसा रीएडजस्ट करेंगे और उसको मिस्टी स्कीम के लिए देंगे। यहाँ पे दो क्वेश्चन आपके सामने बनेगा, इसको आपको याद रखना है। This is going to be a PT alert. और ये सब लिखते चलिए रेड पेन से पॉइंटर बना के। ये 5000 नहीं 540 है। दूसरा, इसके लिए कोई नया बजट नहीं है, ये बाकी के स्कीम में से चीजों को निकाल कर वर्क करेगा, आइदर बी कैंपा और एमजी नरेगा और other sources, this is going to work. इसको याद रखना है अपने को। मैंग्रोव्स का है मिस्टी स्कीम, हमने अभी तक दो देखा है, सेम और मिस्टी। आइए चलते हैं तीसरे पर और देखते हैं क्या क्वेश्चन बनेगा यहां से। Mangrove alliance for climate MAC, mangrove alliance for climate MAC, ये क्वेश्चन बनना इस बार के लिए बड़ा ही संभावित है। मैंग्रोव के लिए MAC, that is mangrove alliance for climate. ये लॉन्च कब हुआ था? 27 session of conference of the parties, UN climate summit with India as a partner, with India as a partner ये लॉन्च होता है, इसको आपको याद रखना होगा। इंडिया इसका पार्टनर है और ये 27 सीओपी में लॉन्च हो रहा है। और आपको जो हमें जवाब देना है वो ये है कि कहां पे हुआ था अपना 27 सीओपी, अपना कहां हुआ था, आप हमें जवाब देके नीचे बताएंगे। Which country actually had this COP, बताइए कहां पे हुआ था। हम वेट करेंगे आपका सीओपी 27। बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, हम लोगों ने उसको देखा भी है और वो एस से भी चालू होता है, अगर आप बता पाएंगे तो। जब तक आप बताएंगे हम आगे बढ़ते हैं। सीओपी 27 में लॉन्च हुआ था अपना मैक, जिसमें इंडिया पार्टनर है। An initiative led by the UAE and Indonesia, Mangrove Alliance for Climate includes India, Sri Lanka, Australia, Japan and Spain. Answer अभी तक आपने नहीं दिया है, बताइए 27 सीओपी कहां हुआ था। एक आंसर आया सबिहा जी का, शर्म अल शेख इजिप्ट, बिल्कुल सही बात है, शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ था ये आपका 27 COP, that is conference of parties, किसकी? यूएनएफसीसीसी की, जो 27वीं मीट हुई वो शर्म अल शेख इजिप्ट में हुई थी। बहुत बढ़िया। तो अपने इनिशिएटिव जो है it has been led by UAE and Indonesia, UAE and Indonesia. अच्छा, इंडोनेशिया के पास सबसे ज्यादा अगर बोला जाए, सबसे ज्यादा अगर मैंग्रोव कवर अगर बोला जाए तो आपका इंडोनेशिया के पास है सबसे ज्यादा। अगर आप देखेंगे अगर एरिया वाइज तो इंडोनेशिया के पास सबसे ज्यादा एरिया कवर है, इंडोनेशिया के पास सबसे बड़ा कवर है एरिया अगर देखा जाए तो। तो यूएई और इंडोनेशिया इसको लीड करते हैं, पर इस मैक में इंडिया भी इंक्लूडेड है, इसलिए इंपॉर्टेंट मेरे लिए बनता है। India is in this initiative, the mangroves alliance for climate. अब समझिएगा क्या करेगा ये।
Educate and spread awareness world wide on the role of mangroves in curbing global warming and its potential solution for climate change. करने का क्या बात है? अवेयरनेस क्रिएशन। और यहां क्वेश्चन से बेहतर क्या बनेगा? सीओपी 27 और दूसरा इंडिया इसका मेंबर है या नहीं है। ये दो चीज अगर अपने को याद हो गई तो अपनी तीन चीजें तैयार हैं इस समय, सेम, मिस्टी और मैक, तीन चीजें हमारी तैयार हो चुकी हैं। और अगर क्वेश्चन बनना होगा तो इन तीनों में जरूर बनेगा। अगला देखते हैं क्या है हमारे सामने। अब इतनी कहानी हो रही थी तो हमने सोचा कि सुंदरबन के ऊपर भी बात कर लेनी चाहिए, क्योंकि भारत का अगर सबसे बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट देखें एक जगह एकत्रित होगा तो वो सुंदरबन है। सुंदरबन के बारे में कुछ फैक्ट हमें पता होने चाहिए, जैसे कि सुंदरबंस नेशनल पार्क एस्टैब्लिश्ड 1984 में हो चुका था और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है 1987 से ही, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। सुंदरबंस डेजिग्नेट किए गए थे biosphere reserve by UNESCO in 2001 और ये इसके मैब प्रोग्राम में है, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो है यूनेस्को का, उसके तहत भी ये उसके साथ है। Sundarban wetland, India was recognised as the wetland of international importance under the Ramsar convention in 2019। मतलब रामसार कन्वेंशन के तहत वेटलैंड्स को जो आइडेंटिफाई किया जाता है ऑफ इंपॉर्टेंस, ये भी यहां हो चुका है सुंदरबन का। They are also important Ramsar site. Sundarban national park is known for its wide range of fauna. ये सब कहानी है यहाँ पे। क्या स्पीशीज है हम लोग स्पीशीज में कवर करेंगे, पर एक बार नाम देख लेते हैं। यहाँ पे आपको ऑलिव रिडली भी मिलते हैं, गैंगेटिक डॉल्फिन भी मिलती है, यहाँ पे आपको रॉयल बंगाल टाइगर तो मिलता ही मिलता है। तो अपने भी मेन पॉइंट क्या है, मैब प्रोग्राम के तहत, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत यूनेस्को ने इसको भी रखा है अपने उस पूरे स्कीम ऑफ थिंग्स में, जहां पे बायोस्फीयर को इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज किया जाता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको यहां पे याद रखना है। अगला, अब कुछ चीजें हैं जो फैक्ट हैं, पीटी में कैसे आती हैं आइए देखते हैं। पहला, मैंग्रोव कवर हमने आपको बताया 4992, देखिए उतना ही है, 5000 के आसपास से 4992 स्क्वायर किलोमीटर। मिस्टी स्कीम क्या कर रही है, इसमें कितना ऐड करने की बात चल रही है, कितना ऐड करने की बात चल रही है, 540 करेगी ऐड। कौन करेगी? मिस्टी, मिस्टी स्कीम करेगी। ये जो 5000 स्क्वायर किलोमीटर है अपने पूरे लैंड एरिया का कितना है आपको बता दें, 0.15% only. 0.15% of the total geographical area of the country is actually mangrove, only 0.15%. पहला क्वेश्चन आपका बनेगा यही कि क्या भारत में मैंग्रोव कवर 1% से ज्यादा है? सोचिएगा, आपको लगेगा हाँ 1% से ज्यादा तो होगा ही। आप सोचिए क्वेश्चन ही कैसे बनने वाला है। आपको नॉर्मली लगेगा ना, मुझे इतना फैक्ट नहीं याद हो सकता, पर मुझे रेंज तो याद हो सकता है। 1% से भी ज्यादा नहीं है हमारा मैंग्रोव कवरेज, क्योंकि 0.15% है, 0.15% है, that is the percentage of total geographical area. 0.15% इस एरिया का मैंग्रोव कवर है। It's not more than 1%, it's not near 1% even. समझ गए? अगला देखते हैं, एक क्वेश्चन बन गया यहां पे, क्वेश्चन नंबर 1 यहां बनेगा। Sundarban West Bengal the largest mangrove forest regions in the world. अब सही बात है, मतलब अगर आप एक जगह एक फॉरेस्ट को देखें तो सबसे बड़ा सुंदरबन ही दिखता है।
India holds around 3% of South Asia's mangrove population. Bharat के पास, भारत के पास 3% of South Asia's mangrove population है। साउथ एशिया की मैंग्रोव पॉपुलेशन का 3% भारत के पास है। टोटल मैंग्रोव कवर अगर आप पूरे वर्ल्ड की बात करेंगे 1,50,000 स्क्वायर किलोमीटर है। 1,50,000 स्क्वायर किलोमीटर पूरे वर्ल्ड का है and Asia has the largest number of mangroves world wide. Asia के पास सबसे ज्यादा मैंग्रोव है, ये फैक्ट एकदम याद रखना है अपने को। चौथा fact, South Asia comprises 6.8% of the world's mangrove cover. South Asia के पास 6.8% है of the total world's mangrove cover. ये साउथ एशिया की बात हो रही है, ना कि साउथ ईस्ट एशिया की। ये साउथ एशिया की बात हो रही है, याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। इंडोनेशिया में सबसे बड़ा एरिया ऑलमोस्ट 19% कहा जाता है मैंग्रोव इंडोनेशिया के पास है। ये साउथ एशिया की यहां पे बात हो रही है। साउथ एशिया में 6.8% of the total area is under mangrove, पर साउथ ईस्ट एशिया की अगर आप बात करेंगे तो वहां सबसे ज्यादा चला जाएगा, 19% अकेले वो ले जाएगा। India's contribution is 45.8% total mangrove cover in South Asia. इसी साउथ एशिया में अगर आप बात करेंगे तो टोटल अगर कंट्रीब्यूशन की बात करें 45.8% of the total mangrove cover in South Asia. तो this is what we have to remember, India's contribution is 45.8% of the total mangrove cover in South Asia. मतलब जिस हिसाब से एरिया उस हिसाब से यहां पे बटा हुआ है। इतना समझ में आता है तो आगे बढ़ते हैं। ये दो तीन फैक्ट है जो शायद हमें याद करने पड़ सकते हैं। अब दो नाम आपके पास आने वाले हैं। पहला नाम है विविपैरिटी और दूसरा नाम है न्यूमैटोफोर्स। पहला नाम है विविपैरिटी या विविपैरस और दूसरा नाम है न्यूमैटोफोर्स। ये डायरेक्ट पीटी में क्वेश्चन बन के आएंगे आपके सामने। क्या है मैंग्रोव के दो मैकेनिज्म जो उसको सलाइन वाटर में, टॉलरेंट वेदर में या इनटॉलरेंट वेदर में, गर्मी में भी सही रखते हैं, दलदल में भी सही रखते हैं। पहला याद रखिएगा विविपैरस। विविपैरस का मतलब है सीड्स जो जर्मिनेट होती हैं इनकी, वो गिर के जर्मिनेट नहीं होती है। मतलब अगर किसी चीज से सीड लगना है तो पहले वो स्टेम में ही पूरा सीड बन जाएगा, उसमें छोटा मोटा प्लांट हो जाएगा, फिर ये प्लांट धीरे से गिरता है कीचड़ में और उगना चालू करता है। अगर सीड डायरेक्टली पहले कीचड़ में गिर जाए, मैंग्रोव को फर्ज करिएगा एक कीचड़ टाइप का पूरा एरिया है, वहां पे अगर पहले गिर जाए उस सीड तो वो कभी जर्मिनेट नहीं करेगी। इसीलिए कहा जाता है seeds germinate while still attached to the parent tree, once germinated the seedlings grows into a propagule. एक बार जर्मिनेट हो जाए फिर वो गिल के प्रोपेग्यूल हो जाती है। ये होता है विविपैरिटी, एक डायरेक्ट क्वेश्चन है यूपीएससी का। दूसरा है न्यूमैटोफोर्स। ये क्या है? अब आप समझिएगा इस पूरे मैंग्रोव एरिया में पूरा पानी लबालब भरा हुआ है, सलाइन वाटर, ऑक्सीजन की कमी।
मैंग्रोव्स को जीना है, दे हैव स्पेशल रूट्स, इनके पास स्पेशल रूट्स है for this purpose called breathing roots और न्यूमैटोफोर्स। इनके पास ब्रीदिंग रूट्स है, ऑल्सो कॉल्ड एज न्यूमैटोफोर्स। तो न्यूमैटोफोर्स हमारे ब्रीदिंग रूट्स है मैंग्रोव्स के, जो कि पानी से बाहर आते हुए आपको दिखते हैं और वो सांस लेने में मदद करते हैं मैंग्रोव्स को। अगर पानी पूरा भरा हुआ है तो कोई भी इकोसिस्टम वहां सर्वाइव नहीं कर पाएगा विदाउट अडेप्टेशन। न्यूमैटोफोर एक अडेप्टेशन है मैंग्रोव का, विविपैरिटी एक अडेप्टेशन है मैंग्रोव का, जिसने उन्होंने अपने आप को बदला और वहां रहने के तरीकों को सीखा। वहां सलाइन एनवायरनमेंट है, मतलब सैलिनिटी हाई है, वहां पे टेम्परेचर ज्यादा होगा, फिर भी ये सारी चीजें वहां लग रही हैं क्योंकि इन्होंने अपने आप को अडेप्ट किया। इनके लीव्स अगर आप मैंग्रोव के देखेंगे तो कड़े होंगे और सक्यूलेंट होंगे, उनको आप तोड़ेंगे तो कट से आवाज भी आएगी। क्यों? क्योंकि अगर वैक्स नहीं होगा, वो कड़े नहीं होंगे, तो सारा पानी उड़ के चला जाएगा। These are some of the adaptations that these plant species have taken into themselves so that they can grow well. ये आपका कहानी था मैंग्रोव के बारे में, कुछ फैक्ट थे, इसको याद रखना है अपने को, और ये याद हो गया तो बेहतरीन रहेगा। अ, सर इजंट, नहीं नहीं, दिस पॉपुलेशन, पॉपुलेशन मतलब जब हम देखते हैं कि कितना ज्यादा है, कवर कितना है, ये एरिया की बात हो रही है। This is area, cover is area, कितना एरिया साउथ एशिया कवर कर रहा है, तो सबसे ज्यादा कवर साउथ एशिया में भारत के पास है, सबसे ज्यादा cover. This is about your population, कितने पेड़ हैं, उसका डेंसिटी का बात हो रहा है, कितने पेड़ हैं। दिस इज डेंसिटी वाला talk here, and this is your, this is your कितने एरिया में स्प्रेड है, कितने एरिया में स्प्रेड है। चलेगा? चलिए, अगर ये तैयार है तो आगे चल सकते हैं। चले गौतम जी, अब आता है अगला टॉपिक। एक टॉपिक का चैप्टर अभी हम बंद करते हैं यहाँ पे, अगला टॉपिक अब चालू हो रहा है डीलिमिटेशन। आप समझ सकते हैं हमने इस टॉपिक को क्यों उठाया। जम्मू कश्मीर से लेकर आगे तक अगर आप चीजों को देखें, डीलिमिटेशन की बात लगभग हर महीने होती है। अगला साल इलेक्शन ईयर भी है और डीलिमिटेशन की बात पूरे जोरों शोरों से चल रही है। पर ये डीलिमिटेशन है क्या, हमें समझना पड़ेगा। आइए देखते हैं। अब डीलिमिटेशन क्या मतलब हुआ? I want to limit some boundary, I want to make some boundary. अब ये सब कहानी मेंस के तौर पे छोड़ दीजिए, हमें पीटी के तौर पर अगर देखना है डीलिमिटेशन कैसे हो रहा है, तो डीलिमिटेशन करने के लिए, बाउंड्री घोषित करने के लिए, कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाने के लिए मुझे एक कमीशन चाहिए। ये delimitation commission which is appointed by the president of India and works in collaboration with election commission of India. इस डीलिमिटेशन कमीशन में होंगे कुछ सदस्य, जैसे कि रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और रेस्पेक्टिव स्टेट इलेक्शन कमिश्नर्स। अब यहां रिटायर्ड भी हो सकता है और सर्विंग भी हो सकता है अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बोले तो। दोनों चीजें हो सकती है, रिटायर्ड और सर्विंग सम सुप्रीम कोर्ट जज, दोनों हो सकते हैं। Plus you can have chief election commissioner and you will have respective state election commissioner, जहां जहां डिलिमिट करना है उसका स्टेट इलेक्शन कमिश्नर भी मुझे चाहिए साथ में, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा ही। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाएगा। कौन बनाएगा अब ये सवाल है। Delimitation commission parliament via act will make, और ये पार्लियामेंट के पास पावर कहां से आता है? Article 82। Under article 82 the parliament enacts a delimitation act after every census. Her census के बाद जो 10 साल का एक एक्सरसाइज होता है, एक डिलिमिटेशन कमीशन का एक्ट बनता है और इसके तहत डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाता है। ये कौन सा आर्टिकल हो गया? 82। यही सेम प्रावधान यूज होता है आर्टिकल 170 के लिए। जब आप देखेंगे the states also get divided into territorial constituencies as per the delimitation after every census. मतलब आर्टिकल 82 यूनियन के लिए है कि डिलिमिटेशन कमीशन बनेगा और ये कॉन्स्टिट्यूएंसी डिवाइड करेगा किसके लिए? पार्लियामेंट के लिए। यही डिलिमिटेशन कमीशन एक और काम करेगा, वो क्या है? आर्टिकल 170 के तहत हम देखेंगे states will also have their constituencies being divided so that the state elections can take, maybe can happen because of whatever there is, maybe 5 साल हो गया या गवर्नमेंट गिर गई, जो भी कंडीशन है वहां पे भी इलेक्शन हो। तो ये दो चीजें याद रखनी है आपको, आर्टिकल 82 एंड आर्टिकल 170, दो चीजें। तीसरा, अगर एक्ट डिलिमिटेशन का फोर्स में है तो यूनियन गवर्नमेंट डिलिमिटेशन कमीशन बनाएगी। पहली delimitation commission was carried out by the president with the help of election commission in 1950-51। पहला जो डिलिमिटेशन किया जाता है वो 1950-51 में है। अब आपके सामने एक सवाल आएगा, क्या आएगा समझिएगा। The first delimitation commission was set up at the independence hour, या वो लिख देंगे आपको कि 1947 में ही डिलिमिटेशन कमीशन बन गया था। याद रखिएगा, अरे चुनाव बाद में हो रहे हैं तो डिलिमिटेशन पहले कैसे बनेगा? ये सब बाद में हो रहा है। 1950-51 में पहली बार ये बनने वाला है। The first delimitation commission is going to come up. Delimitation commission act was enacted in 1952। इस एक्ट को इनैक्ट किया गया था 1952 में। Delimitation commission have been set up 4 times. पहला 52 में, दूसरा 63 में, 73 में और 2002 में। मतलब आप देख सकते हैं कि 81 में और 91 के सेंसस के बाद कोई डिलिमिटेशन कमीशन नहीं बनाया गया था। सवाल क्या आएगा? After every census delimitation commission और delimitation act has always been passed. आपको याद रखना है, नहीं, ऐसा नहीं हुआ था। दो ओकेजन पे आप देख सकते हैं there was no delimitation done after 81 and 91 census, कोई डिलिमिटेशन नहीं किया गया था। 81 और 91 के बाद कोई डिलिमिटेशन नहीं किया गया था। आपको ये पॉइंट याद रखना है, कोई डिलिमिटेशन नहीं किया गया था।
अगला सवाल जो आएगा, अगर डिलिमिटेशन कमीशन ने अपना एक ऑर्डर दे दिया, मतलब उसने डिलिमिट कर दिया, it has delimited a constituency कि यहां पे यही लोग रहने वाले हैं, they have the force of law and can not be called into question before any court. आप कोर्ट में जाके नहीं बोल सकते कि सर कॉन्स्टिट्यूएंसी गलत बना दिया इसने, नहीं, you can not say this. So you can not have the delimitation commission's order being brought about in the court. No, that cannot happen. It's final and binding. Commission's order are laid before the Lok Sabha and the Legislative Assembly is concerned, but they cannot effect any modification. Point to be noted. Delimitation Commission अपना एक ड्राफ्ट जनरेट करता है, इस ड्राफ्ट को लोकसभा में भी रखा जाता है, इस ड्राफ्ट को लेजिस्लेटिव असेंबली में भी रखा जाता है, पर इस पे कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। ये फाइनल है, बाइंडिंग है, इट कैन नॉट बी चेंज्ड। याद रखिएगा, इट कैन नॉट बी चेंज्ड। और जैसा कि हमने आपको बताया, डिलिमिटेशन एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। क्यों है? क्योंकि एक्ट के द्वारा बन रही है। It is being made by an act, hence it is a statutory body. तो ये तीन पॉइंट्स अपने को याद रखने हैं डिलिमिटेशन के, कि ये आपका एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो बनती है। एक पॉइंट हम आपको यहां पे और बताना चाहेंगे जो हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप अगर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट पढ़ेंगे और उसके बाद एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट पढ़ेंगे तो आप बहुत चीजों को समझ जाएंगे। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट ने फ्रीज कर दिया था सीट्स को, मतलब पार्लियामेंट और असेंबली की सीट्स नहीं बढ़ेंगी, पर इसका यह मतलब नहीं है कि उनको एडजस्ट नहीं किया जा सकता। एडजस्ट का क्या मतलब है? मेरी मान लीजिए एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ये है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ये है, मेरी number of seats remain same only, but what I can do is I can redraw the boundary. हो सकता है मैं इसको ऐसे कर दूं और इसको ऐसे कर दूं, ये मेरे हाथ में है। इसको क्या देखकर किया जाता है? हो सकता है population of SC, population of ST, representation कैसे हो, इसको देखते हुए मैं सीट्स का शेप चेंज कर सकता हूं, कॉन्स्टिट्यूएंसी का सीट शेप चेंज कर सकता हूं, पर number of seats will be frozen, will remain the same. और इसी फ्रीज को एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट ने 2026 तक के लिए बढ़ा दिया था। अब ये फिक्स रहने वाली है 2026 तक के लिए, और अभी तक ये चीजें फ्रोज हैं, मतलब कोई भी अभी नया ऐसा सीट ऐड नहीं हो रहा है पार्लियामेंट या लेजिस्लेटिव असेंबलीज में। पर जब से डिबेट चला कि हम नए पार्लियामेंट में पहुंच चुके हैं, बड़ी जगह है, क्या अब बढ़ने वाला है सीट, क्या नॉर्दर्न एरियाज का ज्यादा बढ़ेगा इसका कंपेयर टू सदर्न स्टेट्स, ये सब कहानी मेंस के लिए है। पर अपना मेन मुद्दा है कि इनका ऑर्डर लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली के सामने रखा जाता है जिसपे कोई मॉडिफिकेशन नहीं हो सकता है, and this becomes a law, this is actually not able to be produced before any court. ये अपने को चार चीज यहां पे याद रखनी थी। I hope it is clear to all of you.
चलेगा? चलेगा। तो अब समझिएगा जो अब हमारी कहानी है, कहानी ये है, हमने आपको एक तरीका बताया कि हम लोग क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं। आपको बस इतना करना है, आप फर्रे बना लीजिए, छोटे-छोटे पॉइंटर्स बना लीजिए और उसको लिखते चलिए, so that it will be very easy for you to revise. आज हमने एक अपना तरीका बता दिया है, प्लस हम क्या-क्या टॉपिक लेंगे अब हम आपको धीरे-धीरे बताते चलेंगे। आज के सेशन में दो ही टॉपिक हमने अभी किए क्योंकि हम आपको चाहते थे एडजस्ट करना। Now from the next topics onward, हम आपको नेक्स्ट सेशन ऑनवर्ड्स कम से कम 8 से 10 टॉपिक हमारे पास रहेंगे जिसको हम अच्छे से करने की कोशिश करेंगे और समय हमारा अच्छा खासा लगेगा, तो आप तैयार रहिएगा। तब हर संडे या सैटरडे को क्लास होगी, जैसे भी होगी हम आपको बता देंगे, ये आपके सामने बनी रहेगी। और जरूर हम आपको बोलते हैं अगर पीटी में आपको बढ़िया परफॉर्म करना है, you will have to be there with me consistently. और विश्वास मानिए जो कंसिस्टेंट रहेगा वही आगे बढ़ेगा। This is what you have to do and that, that would be all from my side for the day. I will meet you tomorrow now, uh, in DNA. तब तक आपको बता दें कि ये फाउंडेशन बैच हमारा चालू होने वाला है 21 तारीख से, जो कि ऑनलाइन मोड में है। आप जुड़ सकते हैं और पा सकते हैं सारी सुविधाएँ, स्टडी मटेरियल भी आपको मिलेगा, कर देंगे। फिर शेड्यूल एरिया आएगा, इंपॉर्टेंट है, आएगा ही आएगा। तो शेड्यूल एरियाज में मतलब मेन वही है कि वी हैव गॉट स्टेट पहले रिकमेंड करता है स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट को, सेंट्रल चाहे तो कर सकता है। तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं आपको टेस्ट सीरीज सब देने का एक जगह ही, तो आप मिल सकते हैं हमारे साथ। तो CMC कोड याद रखिएगा, आपको सब्सक्रिप्शन लेना हो तो CMC कोड है, इस पर आपको सारा लाभ मिलता है। ईएमआई फैसिलिटी भी हमारे पास अवेलेबल, आप देख सकते हैं। So that would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। और आपको बता दें निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको बस निरंतर रहना है, सफलता आपके पास जरूर आएगी। Thank you so much, take care, जय हिंद, bye bye everyone, bye. We meet, uh, every day in the DNA, you have to meet, plus we meet Saturday और Sunday, whatever is there for our PT Astra. Session wise चलेगा, ठीक है। आप एक और help please bring some important terms in news like economic science and technology. कर लेंगे, कर लेंगे, कर लेंगे, चिंता मत करिए, सब हो जाएगा।